हमारा उम्र चौवालीस साल तैंतालीस साल हो गया। अगर न्यायिक आदेश की प्रक्रिया का पालन नहीं किया जाता है तो हम लोग कोर्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और महामहिम राज्यपाल को आवेदन देंगे, यहाँ इच्छा मृत्यु की मांग करेंगे। हमारी पीड़ा बाकी क्या है? तीसरे तीसरे पन में हम चले गए।
शर्म की शर्म कीजिए, शिक्षा विभाग का जो सिस्टम है वो कि देख लीजिए चौवालीस साल इनकी उम्र हो गई है, आंख से आंसू छलक रहा है। शर्म आनी चाहिए ऐसे सिस्टम को भी।
भी हम लोग शिक्षा मंत्री के पास गुहार लगाए, बहुत आग्रह निवेदन किए, लेकिन वो एक ही रट लगाए हुए हैं कि आपको आगे जो नियोजन प्रक्रिया होगी।
जी। जी। हैं
सरकार दोषी है, सरकार दोषी है। रिक्ति है मैडम, रिक्ति नहीं रहती, कहा जाता है कि आप क्या पीड़ा अब बाकी क्या है, हमारी पीड़ा अब बाकी क्या है।
जी। कितनी पीड़ा हो रही है सर अभी आपको? नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। इस वक्त हम मौजूद हैं vijay chaudhary यानी कि शिक्षा मंत्री के आवास पर। और ये तस्वीर देखिए कि यहाँ जो एस टी ए टी के जो स्टूडेंट हैं वो यहाँ पे हैं, यानी कि ये लोग 10 साल से अपनी नौकरी के तलाश में जो है लगातार कोर्ट और सरकार के दरवाज़ा खटखटा रहे हैं, लेकिन अब तक के इन्हें रोजगार नहीं मिला है, यानी कि नौकरी इन लोगों को नहीं दिया गया है। हम इन्हीं से जानते हैं कि सर कब आपकी बहाली, कब आपकी आपको जो है वो आप एस टी ए टी का एग्ज़ाम दिए, कब आप उसमें पास किए और क्या रहा?
2011 में हम एस टी ई टी का एग्ज़ाम दिए और 12 में हमारा परीक्षा परिणाम घोषित किया गया और 2012 में तीसरे चरण की नियोजन प्रक्रिया शुरू हुई।
जी। जी।
उसमें हुआ प्रमाण, उसके पहले जो था प्रमाण पत्र दिखाओ नौकरी पाओ, और हम लोग जब एस टी ई टी परीक्षा पास किए तो सत्रह हज़ार पाँच सौ पर वैकेंसी शुरू हुई, हम लोगों की बहाली शुरू हुई। और तीसरे चरण तत्पर उसके बाद चौथा चरण, उसके बाद पांचवा चरण, फिर छठा चरण, प्रत्येक चरण में हम लोगों को सिर्फ आश्वासन ही मिला है कि अगले चरण में रिक्तियों को जोड़ा जाएगा, लेकिन आज तक रिक्तियों को नहीं जोड़ा गया है। यहाँ तक कि सदन में भी कई बार इस मुद्दे पर सरकार घिर चुकी है, हंगामा हो चुका है। माननीय पूर्व शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन वर्मा यह सदन में स्वीकार किए हैं उन्नीस फरवरी बारह फरवरी 2019 को कि राज्य में पचपन सौ बीस उत्क्रमित माध्यमिक उच्च विद्यालयों में किसी भी विषय में एक भी शिक्षक नहीं होने के बावजूद उन विद्यालयों में बच्चों का नामांकन किया जा रहा है और वे पठन पाठन के अभाव में फेल कर रहे हैं। जो फेल कर गए उनका भविष्य समाप्त हो गया। गत गत
आज फिर आप इनके दरवाजा खटखटाने पहुंचे, क्या यहाँ से आश्वासन मिला?
यहाँ हम लोग आए हैं दरवाज़ा खटखटाने कि हम लोग थक हार कर माननीय हाई कोर्ट के शरण में गए। वहाँ हम लोगों को को न्यायिक आदेश मिला हुआ है कि जून
ये क्या बोले हमको शिक्षा मंत्री का बात बताइए कि जब आप मिलने गए इनसे में बातचीत हुई तो इन्होंने क्या कहा,
ये ये बोले हैं कि हम न्यायिक आदेश की जांच कराएंगे, उसका अध्ययन करेंगे।
कब कराएंगे?
अब कब कराएंगे? अब ये, ये तो हम लोग आज दस साल से देख रहे हैं। आप लोगों के चैनल के माध्यम से दस साल से आप लोग आप लोगों से हम भी हम लोग गुहार लगा रहे हैं। अभी कब कराएंगे यह तो सुनने के लिए यहाँ कोई तैयार नहीं होता है।
हमारी मांग को क्या कहा जाए? हम जो, हम लोग जिस परिस्थिति में
अब आगे आप लोग क्या सोच रहे हैं, क्या क्या उम्र आपकी, कितना अब, अब बचा है, क्या कुछ आगे आप सोचे हैं?
हमारा हमारा उम्र चौवालीस साल तैंतालीस साल हो गया। अगर न्यायिक आदेश की प्रक्रिया का पालन नहीं किया जाता है तो हम लोग कोर्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और महामहिम राज्यपाल को आवेदन देंगे, यहाँ इच्छा मृत्यु की मांग करेंगे।
आ, कोर्ट में जब आप लोग ने जब ये बात को रखे थे तो कोर्ट के तरफ से क्या कुछ कहा गया था?
कोर्ट के तरफ से कहा गया कि जून 2019 तक की सभी प्रकार की रिक्तियों को 2012 की एस से भरा जाए। यह कहाँ का न्याय है जो कोर्ट के आदेश को भी इस सरकार में पालन नहीं किया जा रहा है, इसको क्या कहा जाए?
आप दोषी किसको मानते हैं भैया?
सरकार दोषी है, सरकार दोषी है। रिक्ति है मैडम, रिक्ति नहीं रहती, कहा जाता है कि आप क्या पीड़ा, अब बाकी क्या है हमारी पीड़ा, अब बाकी क्या है?
जी, कितनी पीड़ा हो रही है सर अभी आपको?
तीसरे तीसरे पन में हम चले।
और शर्म कीजिए, शिक्षा विभाग का जो सिस्टम है वो कि देख लीजिए चौवालीस साल इनकी उम्र हो गई है, आंख से आंसू छलक रहा है। शर्म आनी चाहिए ऐसे सिस्टम को। भैया क्या कहेंगे, कितना उम्र हो गया है, आ रहे हैं भैया?
हम लोग दौड़ते दौड़ते मैडम शिक्षा विभाग में कम से कम तीन बार तीन बार चार बार आवेदन हम लोग आकर के दिए शिक्षा मंत्री को पहले से ही।
चुप रहिए, हौसला रखिए।
अभी सर अभी मैम बहाली निकल रहा है, जबकि हम लोग का सामाजिक विज्ञान का सीट छठा चरण में नहीं जोड़ा जा रहा है। फिर कह रहे हैं अभी शिक्षा मंत्री से बात हुई कि नहीं आप लोग का सातवां चरण में मौका मिलेगा। हम लोग 2011 से अब हम लोग दस साल से आवेदन कर रहे हैं, पूरे बिहार आवेदन होता है।
अभी भी आपको कहा जा रहा है कि वेट कीजिए।
जी अभी बोला गया, अभी हम लोग भी साथ में थे, हम लोग एक ही संघ के हैं। अभी हम लोग को बोला गया कि नहीं आप लोग को सातवां चरण में मौका मिला मिलेगा, आप लोगों का वैलिडिटी बढ़ा बढ़ा दिया गया है, वैलिडिटी बढ़ा जाता है चरण।
इन शिक्षकों का आंसू देखिए, इन क्या लग रहा है कि हमारे ही इस बिहार की धरती से आर्यभट्ट निकले थे और यही शिक्षक अपने आंख से आंसू निकाल रहे हैं, तो बच्चों पे क्या प्रभाव पड़ेगा, इस मिट्टी पे क्या प्रभाव पड़ेगा भैया?
हम लोग सभी फॉर्मेट में मैम हर बार क्वालिफाई किए हैं, हर एक फॉर्मेट में क्वालिफाई किए हैं। 2011 से जो एग्जाम हुआ हम लोग हर एक फॉर्मेट में क्वालिफाई हैं, लेकिन हम लोग को कभी भी मौका नहीं मिलता है, रिक्ति ही नहीं।
बोले आप, आपने अपनी बातों को कैसे रखे, क्या कहा गया, आखिर बात कहाँ पे जो है वो अटक रही है, क्या लगता है कि विफलता सरकार की सब सामने में है?
सरकार पूरा तरह से विफल है नियोजन करने में शिक्षकों का। हम लोगों का नियोजन अभी भी नहीं होगा छठे चरण में, छठे चरण में रिक्ति नहीं के बराबर है। अभी मैं सहरसा जिला से हूँ, सहरसा जिला में सामाजिक विज्ञान का छः सीट है, मधेपुरा जिला में दो सीट है, खगड़िया जिला में दो सीट है, लेकिन रिक्ति अवेलेबल है, लेकिन रिक्ति नहीं जोड़ा जा रहा है।
आगे क्या करेंगे भैया अब?
छठे चरण में रिक्ति नहीं जोड़ा जा रहा है, बिना रिक्ति का बहाली कर रहा है। अब हम लोग का भी one two five six two eight का शेड्यूल जारी हो गया, अब हम लोग का भी शेड्यूल एक दो दिन में जारी हो जाएगा।
तो इस बात को आप वहाँ पे नहीं रखें, इस बात को नहीं कहें।
करती है। आज भी इन्होंने यह कहा कि जो एस टी उत्तीर्ण सभी अभ्यर्थी हैं, जिन्होंने जो क्वालिफाइड हो चुके हैं उसमें मेरिट और नॉन मेरिट का कोई मामला नहीं है। विभाग ने ऑलरेडी इस पर फैसला ले लिया है। हम लोगों ने कहा कि इसको नोटिफाई सरकार करने का काम करे। इन्होंने कहा कि नोटिफिकेशन भी बहुत जल्दी ही हो जाएगा। जब हम निर्णय ले लिए हैं, जब हम बात बोल रहे हैं तो यह बात आप लागू हुआ समझिए। दूसरी हम लोग की जो बात थी कि पूरी तरह से जो अलग-अलग कितने सीट थे और कितने बहाली हुआ, उस पर उन्होंने कहा कि दरअसल सीटों की रिक्तियाँ तो हम बता सकते हैं, वह हम उसको हम लोगों ने जारी किया भी है, लेकिन नियोजन इकाइयाँ जो अलग-अलग जो हैं वह मेरिट बताए बनाएगी और वह कहेगी कि आपको कितना पर होना चाहिए। एक और बहुत महत्वपूर्ण मसले पर हम लोगों ने कहा कि सरकार ने चूंकि सरकारी नौकरियों में पैंतीस फीसदी महिलाओं का आरक्षण देने का ऐलान किया है, तो शिक्षक अभ्यर्थियों में भी क्या होगा। उन्होंने कहा कि एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, आपकी तरफ से आई है, हम इस पर विचार करते हैं, इस पर भी हम फैसला लेंगे कि ख़ास तौर पर यह सरकार ने महिलाओं को लेकर हम ज़्यादा से ज़्यादा सशक्तिकरण को लेकर हम लोगों ने काम किया है, तो निश्चित ही महिला अभ्यर्थियों का भी हम पूरा पूरा ख्याल रखेंगे। एक और बहुत ही महत्वपूर्ण मसले पर जो बातचीत हुई जो शिक्षा मंत्री से, हम लोगों ने कहा कि पिछले दिनों हम लोगों ने विश्वविद्यालय की परीक्षाओं में भी विद्यार्थियों को प्रमोट करने का डिमांड किया था, आपको चिट्ठी भी भेजा था। उन्होंने कहा कि चूंकि राजभवन और कुलपति इस पर निर्णय लेते हैं उच्च शिक्षा के मामले में, हम उसमें बहुत ज़्यादा निर्णय नहीं ले पाते हैं, लेकिन बावजूद भी आपकी बात को हम वहाँ भी रखेंगे और वहाँ से
जिन शिक्षकों का उम्र सीमा जो है वो पार समाप्त होने के कगार पे है, उन लोगों के लिए क्या कुछ आपने बात को रखा, किस तरह से क्या कुछ मंत्री जी की तरफ से कहा गया?
आ, नहीं, हम लोगों ने इस बात को ज़रूर उठाया है कि देखिए बीएड करने में विद्यार्थियों को बहुत समय लगता है, सरकार बहाली को रेगुलर करे, रेगुलर करे। और उन्होंने कहा कि जो नियम जो, जो अर्हता जो पालन होगा उसका हम ख्याल रखते हुए सभी चीज़ का निर्णय लेंगे।
अभी हम लोग शिक्षा मंत्री के पास गुहार लगाए, बहुत आग्रह निवेदन किए, लेकिन वो एक ही रट लगाए हुए हैं कि आपको आगे जो नियोजन प्रक्रिया होगी छठा में हमें सीट नहीं, ये इनका वो सीधे बोले उम्र अगर बचेगा तुम लोग का वो बर्बाद हो जाए, उस, उसकी चिंता इसको नहीं है।
जी। जी। तो कब होगी, कब होगी? क्या मेरा उम्र समाप्त हो जाएगा तब होगा? तो घर परिवार कैसे चलाएंगे? आप इस बात को रखें।
और ये स्थिति हम लोग की वही बन रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, शिक्षक शिक्षक होते हैं, ज्ञान देने के लिए होते हैं, पूरे इन्वायरमेंट को यानी कि स्कूल के पूरे इन्वायरमेंट को ये पॉजिटिविटी देने वाले में से होते हैं। आज यही शिक्षक दर दर भटक रहे हैं। एक तरफ सरकार तो दावे करती है कि हमारे यहाँ रिक्तियाँ जो है बहुत है, लेकिन जब वैकेंसी निकलती है, जब बहाली जब करने की जब बारी आती है तो चुप्पी साध दिया जाता है। देखने वाली बात रहेगी कि जिस तरह से इन लोग का जो उम्र सीमा जो है अब समाप्त धीरे धीरे होते जा रहा है, तो क्या बचे हुए उम्र में इन्हें नौकरी मिल पाएगी? जो सरकार दावे करती है कि हम 19 लाख लोगों को रोजगार देंगे, 19 लाख लोगों को लोगों को नौकरी पर रखेंगे, क्या ये उसी में से हैं जो नौकरी नहीं इन्हें दिया जाएगा? इस खबर बस इतना ही। अगर इस खबर को आप लोग देख रहे होंगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोग को पता चल पाए कि हमारे बिहार का सिस्टम क्या है और शिक्षा विभाग का सिस्टम क्या है। इस खबर बस इतना ही। देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।